Very good morning all of you. चलो बच्चों, आज हम अभ्यास कर रहे थे लेसन इलेवन एकादश पाठ का। आप सबको याद ही होगा कि हमने लास्ट पीरियड में ये लेसन का अभ्यास कहाँ तक छोड़ा था, याद है ना सबको? हाँ, वेरी गुड। हमने लास्ट में इस लेसन में अभ्यास किया था कि सावित्रीबाई जो है वो अपने घर पे ये सारी स्त्रियों को ले जाती है और अपना घर की घर के पास लेकर उसको तालाब दिखाकर कहती है कि यहाँ से आपको जितना भी जल चाहिए उतना आप ले जा सकते हो। सार्वजनिकोयम तड़ागः, ये मेरा जो तालाब है वो सार्वजनिक है। अस्मात् जलग्रहणे नास्ति जाति बंधनम, यहाँ पे जल लेने के लिए कोई जाति बंधन नहीं है। और वो हमेशा मनुष्याणाम समानतायाः स्वतंत्रतायाश्च पक्ष सर्वदा समर्था समर् सर्वथा समर्पितः, यानी कि वो हमेशा मनुष्यों के समानता एवं स्वतंत्रता के पक्ष में रहकर समर्थन दिया था। तो यहाँ तक हमने ये लास्ट पीरियड में इसका अभ्यास किया था। तो चलो आज हम इस लेसन का आगे का अभ्यास करते हैं। बच्चों, हमने लास्ट पीरियड में थोड़ा होमवर्क भी दिया था मैंने, आप सबको याद ही होगा और सबका हो भी गया होगा। फिर भी याद करवा दूं कि मैंने लास्ट पीरियड में इस लेसन के शब्दार्थ लिखने के लिए बोला था संस्कृत की सी डब्ल्यू में। अगर किसी का भी बाकी हो तो जल्दी से पूर्ण कर लीजिए। और एक बात कि संस्कृत की सी डब्ल्यू और संस्कृत की व्याकरण की बुक, जो ग्रामर की बुक दोनों आपने जो बनाई है वो आपको कंपलसरी पूर्ण करके रखनी है। आपको स्कूल में से कभी भी ये बुक सारी सब्जेक्ट की मंगवाएंगे और हम चेक करके आपको वापस भी भेजने वाले हैं। तो आप अपनी बुक जल्दी से कंप्लीट कर लीजिए। अभी तक जितने भी हमारे लेसन हुए हैं उसकी सारे की सारी सब्जेक्ट, सारे के सारे लेसन की एक्सरसाइज आपकी पूर्ण हो जानी चाहिए। और ग्रामर के जितने भी हमारे टॉपिक हमने करवा करवा दिए हैं वो टॉपिक भी आपको ग्रामर की बुक में लिख देने हैं, ठीक है। तो आप लोगों को मैं बार बार याद करवाती रहती हूँ कि संस्कृत की सी डब्ल्यू और व्याकरण की बुक दोनों कंप्लीट कर लीजिए। स्कूल में हम चेक करने के लिए मंगवाएंगे, तो आप इसको सीरियसली लीजिए, बुक कंप्लीट रखिए। और हमारे जो भी पीरियड का होमवर्क जिस दिन मिलता है उसी दिन करके आप लोग हमें मुझे उसकी फ़ोटो भी भेज दीजिए ताकि मैं आप लोगों की प्रेजेंट कर सकूं। तो चलो आज हम इस पीरियड में आगे का लेसन का अभ्यास करते हैं।
महिला सेवा मंडल, शिशु हत्या प्रतिबंधक गृह इत्यादीनां संस्थानां स्थापनायां फुले दंपत्योः अवदानं महत्वपूर्णम्। अर्थात महिला सेवा मंडल और शिशु हत्या प्रतिबंधक गृह आदि संस्थाओं की स्थापना में इत्यादि यानी आदि, संस्था यानी संस्था की स्थापना यानी कि स्थापना में। फुले दंपति यानी फुले दंपति दंपति यानी पति और पत्नी, यानी कि सावित्रीबाई और उसके पति, दोनों ने मिलकर अवदानम महत्वपूर्णम, अवदानम यानी योगदान महत्वपूर्ण है। महिला सेवा मंडल और शिशु हत्या प्रतिबंधक गृह ऐसी तो कितनी सारी इत्यादि संस्थाओं की स्थापना में फुले दंपति का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। सत्यशोधक मंडलस्य गतिविधिषु अपि सावित्री अतीव सक्रिया आसीत्। अर्थात सत्यशोधक मंडल की गतिविधियों में भी सावित्री बहुत सक्रिय थी, अतीव यानी बहुत, सक्रिय यानी कि एक्टिव, आशित यानी थी। अस्य मण्डलस्य उद्देश्यस्य आसीत् उत्पीडितानां समुदायानां स्वाधिकाराणाम् अपि जागरणम् इति। अर्थात कि इस मंडल का, अस्य मंडलस्य यानी इस मंडल का उद्देश्य यानी कि मकसद, हेतु, उद्देश्य आशित यानी था, उत्पीड़ितानां समुदाय यानी कि पीड़ित समुदायों को अपने स्वाधिकाराणाम यानी कि स्वाधिकाराणाम यानी कि अपने अधिकारों, स्व प्लस अधिकारों यानी स्व यानी खुद का अधिकार यानी अपने अधिकारों का, प्रति यानी उसके प्रति, जागरणम यानी जागृत, इति यानी कि उसके प्रति उसको जागृत करवाना। इस इस मंडल का मुख्य उद्देश्य क्या था कि पीड़ित समुदाय जो थे उसको अपने अधिकारों के प्रति जागृत करवाना यानी जागृत करवाना। किस मंडल का? तो सत्यशोधक मंडल। उसका मुख्य उद्देश्य यही था कि जो पीड़ित समुदाय है, जो पीड़ित लोग हैं, वो अपने अधिकारों के प्रति जागृत हो जाए, उसको पता चले कि हमारे अधिकार कौन कौन से हैं, हमें हमारे अधिकार लेने चाहिए, ना कि उनके अधिकारों से वंचित रहकर हमें दुख भोगना चाहिए। तो इस प्रकार इस दुखी और पीड़ित लोगों को वो उसके अधिकारों के प्रति जागृत करके वो उसके वो उसको आत्मनिर्भर बनाना चाहती थी।
आगे है सावित्री अनेकाः संस्थाः प्रशासन कौशलेन संचालितवती। अर्थात सावित्री ने अनेका यानी अनेक संस्था संस्था यानी संस्थाओं को अपने प्रशासन कौशलेन यानी प्रशासन कौशल यानी कि अपने निर्देशन की कुशलता से, प्रशासन कौशल यानी निर्देशन की कुशलता से संचालितवती यानी कि संचालित किया। दुर्भिक्ष काले प्लेग काल काले च सा पीड़ितजनानाम् अश्रान्तम् अविरतं च सेवाम् अकरोत्। अर्थात कि अकाल के समय, दुर्भिक्ष काले यानी अकाल के समय, प्लेग काले यानी कि प्लेग एक रोग है, प्लेग और काले यानी समय, उस समय च सा पीड़ित जनानाम यानी कि उस समय उन्होंने पीड़ित लोगों की, पीड़ित जनानाम जनानाम यानी लोग, पीड़ित यानी पीड़ित जो लोग थे उसकी, अविरतम यानी कि दिन रात, अश्रांतम यानी थके बिना, सेवाम यानी सेवा, अकरोत यानी किया। क्या हुआ तो अकाल के समय और प्लेग रोग के समय, जब उस समय सबको प्लेग रोग हो गया था, उस समय वो पीड़ित लोगों की अशांतम अविरतम सेवाम अकरोत यानी कि उस समय उन्होंने पीड़ित लोगों की थके बिना दिन रात सेवा की। सहायता सामग्री व्यवस्थाएँ सर्वथा प्रयासम अकरोत, अर्थात कि सहायता की वस्तुओं की व्यवस्था के लिए उन्होंने पूरा प्रयास किया। सहायता सामग्री व्यवस्था यानी सहायता सामग्री की व्यवस्था के लिए उनमें जो जो चाहिए, जो जो दवाइयाँ चाहिए, जो जो मटेरियल्स चाहिए, वो सारा का सारी व्यवस्थाएँ वो खुद सर्वथा प्रयासम अकरोत यानी कि वो सारे के सारे व्यवस्था की प्रयास वो खुद ने किया। प्रयासम अकरोत यानी प्रयास उसने खुद ने किया, प्रयत्न किया। महारोग प्रसार काले सेवारता सा स्वयं असाध्य रोगेण असाध्य रोगेण ग्रस्ता 1897 तदेव ख्रीस्ताब्दे निधनं गता। यानी कि महारोग प्रसार काल अर्थात कि इस महारोग के फैलावे के समय वो सेवा में लगी हुई वे स्वयं भी इस महामारी से पीड़ित हो गई और सन 1897 में वर्ष में वो मृत्यु को प्राप्त हो गई। महारोग प्रसार काले यानी इस महारोग के फैलावे में सेवारता यानी सेवा में लगी हुई, सा यानी वो, यो वो यानी सावित्रीबाई, स्वयं यानी खुद, असाध्य रोगेण ग्रस्ता यानी कि वो भी इस महामारी में ग्रस्त हो गई, इस महामारी से वो पीड़ित हो गई यानी कि उसको भी ये रोग हो गया और इस वजह से ये।
ईस्वी सन 1897 में उसका भी निधनं गता यानी कि मृत्यु हो गई वो भी। साहित्य रचनाया अपि सावित्री मह्यते तस्याः काव्यसङ्कलनद्वयं वर्तते काव्यफुले सुबोध रत्नाकर चेति। अर्थात कि साहित्य रचना में सावित्री बढ़ चढ़कर अर्थात कि आगे है। अपि सावित्री मह्यते यानी कि मह्यते यानी कि बढ़ चढ़कर है, सबसे आगे है। साहित्य रचना में सावित्री मह्यते यानी कि बढ़ चढ़कर है, सबसे आगे है। तस्याः काव्य संकलनम द्वयं वर्तते यानी उसके दो काव्य संग्रह है। काव्य संकलन द्वयम द्वयम यानी दो, वर्तते यानी है, तस्याः यानी उसके उसके दो काव्य संकलन यानी कि दो काव्य संग्रह है। एक तो काव्य फुले और दूसरा है सुबोध रत्नाकर। भारत देशे महिला, महिलो, महिला उत्थानस्य गहनाबोधाय सावित्री महोदयाः जीवनचरित्रम् अवश्यम अवधेयतम। यानी कि भारत देश की, भारत देश में महिलाओं के उत्थान की स्थिति को गहराइयों से समझने के लिए सावित्री का जीवन चरित्र अवश्य पढ़ना चाहिए। भारत देश यानी भारत देश में महिला उत्थान से यानी महिलाओं के उत्थान के लिए, महिलाओं की उन्नति के लिए, गहना अवबोधाय यानी कि गहराइयों को समझने के लिए, महिलाओं की उन्नति के लिए, उन्नति की स्थितियों को गहराइयों से समझने के लिए सावित्री महोदया की यानी सावित्री महोदया की जीवन चरित्र को अवश्य पढ़ना चाहिए। सारी भारत देश को ये सावित्री बाई महोदया का जीवन अवश्य पढ़ना चाहिए, जिसकी वजह से महिलाओं की उन्नति की स्थितियों को और गहराइयों से वो समझ पाए और भारत देश की महिला और ज़्यादा आगे उन्नति कर पाए। तो इस तरह यहाँ पे हमारा ये सावित्री बाई एकादश पाठ यहाँ पे पूर्ण होता है। इस तरह हम सावित्री बाई के जीवन में से बहुत सारी प्रेरणा ले सकते हैं। हम स्त्रियों को प्रेरणादायी देने वाली ये सावित्री बाई का जीवन हम निरंतर याद करते रहेंगे। चलो इस बात, इस लेसन के बाद अब उसके शब्दार्थ को एक बार यहाँ पे हम देख लेते हैं। आप भी अपनी पाठ्य पुस्तक है वो अपने साथ में ही रखिए। आपके पास अगर पुरानी पाठ्य पुस्तक हो तो जल्दी से आप चेंज कर लीजिए। मैंने बार बार आपको याद करवाती रहती हूँ। आपको स्टार्टिंग में भी मैंने बोला था कि आपके पास नई आवृत्ति ही होनी चाहिए, पुरानी नहीं चलेगी, क्योंकि हमारे अभ्यासक्रम में कई लेसन चेंज हो गए। इस तरह अगर नई आवृत्ति हो तो आप लोग लेना।
ठीक है, चलो शब्दार्थ देख लेते हैं। आदाय तो लेकर, प्रस्त्राण खंडान पत्थर के टुकड़ों को, सविनोदनम हँसी मजाक के साथ, आलम्पयंती यानी बात करती हुई, अजायत यानी पैदा हुई, अभिहितो यानी कहे गए हैं, परिणीता यानी ब्याही गई, अस्पृश्यत्वया यानी छुआछूत के कारण, प्रारब्ध यानी कि आरंभ किया, निराकरणाय यानी कि दूर करने के लिए, रूढ़ौ यानी रूढ़ी में, रिवाज में, शीर्ण वस्त्रावृता यानी फटे पुराने चिथड़े कपड़े वस्त्रों को धारण करने करती हुई, पातुम यानी पीने के लिए, सोढुम यानी सहन में, उत्पीड़िता नाम यानी सताए हुए को, अश्रांतम बिना थके हुए, अमह्यते बढ़ चढ़ कर है, और गहना बोधाय यानी गहराइयों को समझने के लिए गहन प्लस अवबोधाय। चलो इसके बाद है फर्स्ट क्वेश्चन, एक पदेन उत्तरत कीदृशा नाम कुरीतीनाम सावित्री मुखरम विरोधम अकरोत्। अर्थात कि सावित्री बाई ने किसका मुखरम विरोधम यानी जोर शोर से विरोध किया। कीदृशा नाम यानी किसका, तो आंसर क्या आएगा? सामाजिक कुरीति नाम यानी सामाजिक कुरिवाजों का उसने जोर शोर से विरोध किया। सेकंड है के कुपात जलोधारणम अवारेण यानी कि किसको कुपात यानी कुएँ में से जलोधारणम यानी कि जल लेने से रोक रोक रोका जा रहा था। के यानी किसको, कौन ऐसे थे जिसको जल लेने से रोक रही थी, तो आंसर होगा उच्च वर्गीय यानी उच्च वर्ग की जो लोग थे उसकी जो स्त्रियाँ थी वो जल लेने से रोक रही थी। थर्ड है का स्वदृढ़ निश्चयात न विचलती यानी कि कौन स्वदृढ़ निश्चयात यानी दृढ़ मनोबल वाली न विचलती यानी विचलित नहीं हुई। कौन दृढ़ मनोवाली मनोबल वाली थी जो विचलित नहीं होती है, तो आंसर क्या होगा? सावित्री बाई। फोर है विधवानां शिरोमुंडनस्य निराकरणाय सा केः मिलिता यानी विधवाओं का शिरोमुंडन का निवारण करने के लिए वो किससे मिली, मिलिता यानी मिली, तो आंसर होगा नापिते यानी नाइयों से। फाइव है सा काशां कृते प्रदेशस्य प्रथम विद्यालयम् आरंभ, अर्थात कि वो किसके लिए उस राज्य में प्रथम विद्यालय की शुरुआत की थी, तो बालिका नाम यानी कि लड़कियों के लिए उसने उस राज्य में पहले विद्यालय की शुरुआत की थी। इसके बाद है सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है, पूर्ण वाक्येन उत्तरत। किम किम सहमानं सावित्रीबाई स्वदृढ़ निश्चयात् न विचलति? यानी कि क्या क्या सहन करके भी सावित्रीबाई दृढ़ मनोबल वाली विचलित नहीं होती है। तो इसका आंसर आप देख सकते हो, नीचे लिखा हुआ है, यदा सावित्री स्वगृहात् विद्यालयं प्रति चलति तदेव जनाः तस्याः उपरि प्रस्तरखण्डान् क्षिपन्ति स्म। इदं सहमाना सा स्वदृढ़निश्चयात् न विचलति। अर्थात जब सावित्रीबाई अपने घर से विद्यालय की ओर जा रही थी तभी वहाँ पे लोग उसके ऊपर पत्थर फेंक रहे थे, परंतु ये सहन करके भी वो दृढ़ मनोबल दृढ़ मनोबल वाली वो विचलित नहीं होती है। सेकंड है, सावित्रीबाई फुले महोदयाः पित्रोः नाम किम आसीत्? यानी सावित्रीबाई फुले महोदय का पितरोः यानी कि माता और पिता का नाम क्या था, किम आसीत् यानी क्या था। तो इसका आंसर आप नीचे देख सकते हो कि सावित्री माँ बाई फुलोदयाः माता लक्ष्मीबाई पिता च खंडोजी आसताम। फिर इसके बाद है थर्ड, विवाहान्तरमपि सावित्र्याः मनसि अध्ययन अभिलाषा कथम उत्साहं प्राप्तवती? यानी कि विवाह के पर्यंत, विवाह के बाद भी सावित्रीबाई के मन में अध्ययन की अभिलाषा कैसे उत्साह हो प्राप्त होती है, उसमें कैसा उत्साह, कैसे उत्साह आ जाता है। तो उसका आंसर होगा सावित्र्याः पति स्त्री शिक्षायाः प्रबल समर्थक आसीत्, अतः तस्याः अध्ययन अभिलाषा उत्साहं प्राप्तवती। अर्थात सावित्रीबाई के पति जो है वो स्त्री शिक्षा के प्रबल समर्थक थे, इसीलिए अतः यानी इसीलिए उसके मन में रही हुई अध्ययन की अभिलाषा फिर से उत्साह में प्राप्त हो जाती है, फिर से जागृत हो जाती है अध्ययन की अभिलाषा। इसके बाद क्वेश्चन है, जलम पातु निवार्यमाणाः नारीः सा कुत्र नीतवती किंचि किंचियात कथयत। यानी कि जल लेने में, पातुम यानी लेने के लिए, निवार्यमाणा यानी रोकने वाली नारियों को वो कहाँ लेकर जाती है और क्या कहती है। तो उसका आंसर होगा सा ताः स्त्रियः निजगृहं नीतवती तडागं दर्शित्वा अकथयत च यतः यथेष्टं जलं नयत। अर्थात उसका आंसर क्या होगा कि सा ता स्त्रियः निज गृहं नीतवती यानी कि वो सारी स्त्रियों को अपने घर ले जाती है, निज गृहम यानी अपने घर ले जाती है और तालाब तालाब दिखाकर कहती है कि यहाँ से यथेष्ट जलम नयत यानी कि जितना जल चाहिए आपको, जितनी जल जल की पानी की ज़रूरत हो उस उतना आप ले जा सकते हो। अब इसके बाद क्वेश्चन है फाइव, कासां संस्थानां स्थापनायां फुले दंपत्योः अवदानं महत्वपूर्णं, यानी कौन सी संस्थाओं की स्थापना में फुले दंपति का महत्वपूर्ण योगदान रहा है? तो उसका आंसर आप नीचे देख सकते हो। महिला सेवा मंडलम एवं शिशु हत्या प्रतिबंधक गृहम इत्यादि संस्थानां स्थापनायां फुले दंपत्योः अवदानं महत्वपूर्णम। इसके बाद क्वेश्चन सिक्स है, सत्यशोधक मंडलस्य उद्देश्यम किम आसीत्? यानी कि सत्यशोधक मंडल का मुख्य उद्देश्य क्या था? किम यानी क्या, आशित यानी था, तो होगा सत्यशोधक मंडलस्य उद्देश्यम आसीत् उत्पीड़ितानां समुदायानां स्वाधिकाराणां प्रति जागरणम। यानी कि सत्यशोधक मंडल का मुख्य उद्देश्य था कि पीड़ित समुदायों को अपने अधिकारों के प्रति जागृत करवाना। इसके बाद क्वेश्चन लास्ट है, तस्याः द्वयं काव्य संकलनयोः नामनि के, उसकी दो काव्य संग्रहों के नाम बताइए। द्वयो यानी दो, काव्य संकलन यानी काव्य संग्रहों के नाम कौन से थे? तो उसका आंसर नीचे आपको देख सकते हो कि तस्याः द्वयो काव्य संकलनयोः नामनि काव्य फुले एवं सुबोध रत्नाकर। उसकी दो काव्य संग्रह कौन कौन सी थी? हाँ, वेरी गुड, काव्य फुले और सुबोध रत्नाकर। इसके बाद क्वेश्चन है, क्वेश्चन थ्री है, रेखांकित पदानि आधुकृत्य प्रश्न निर्माण कुरुत। रेखांकित पद जो दिए गए हैं, जिसके नीचे अंडरलाइन है, उसका प्रश्न बनाना है आपको, वो शब्द निकालकर क्वेश्चन बनाना है। फर्स्ट है, सावित्रीबाई कन्याभिः सविनोदनम आलम्पयन्ती अध्यापने संलग्ना भवति स्म। अर्थात यहाँ पे कन्या भी ही आप देख सकते हो, उसको निकाल देना है, उसकी जगह क्या आएगा? का भी ही। आप इसका आंसर नीचे देख सकते हो, सारे क्वेश्चन के आंसर आप नीचे देख सकते हो। इसका मतलब क्या होगा कि सावित्री बाई किसके लिए, किसके साथ, विनोद के साथ, हंसी मजाक के साथ अध्यापन कार्य में लग जाती है, तो आएगा कन्या भी की जगह का भी। ठीक है। फिर सेकंड है, सा महाराष्ट्र से प्रथमा महिला शिक्षिका आशित। तो यहाँ क्या है कि वो महाराष्ट्र की प्रथम महिला शिक्षिका थी, तो यहाँ पे महाराष्ट्र से के नीचे अंडरलाइन है, उसको निकाल देना है, उसकी जगह क्या शब्द आएगा? कश्य। तो यहाँ पे होगा कि वो किसकी प्रथम महिला शिक्षिका थी, तो महाराष्ट्र की, यानी कि यहाँ पे कस्य लगाना है। थर्ड है, सा सा स्वपतिना सह कन्यानां कृते प्रदेशस्य प्रथम विद्यालयम् आरभत।
अर्थात कि वो अपने साथ कन्या नाम कृते, यानी कि लड़कियों के लिए उस राज्य में प्रथम विद्यालय की शुरुआत की। तो यहाँ पे कन्या भाम, कन्या नाम की जगह काशाम लगाएँगे, यानी कि वो अपने साथ किसके लिए उस राज्य में प्रथम विद्यालय की शुरुआत की। इसके बाद है तया मनुष्याणां समानतायाः स्वतंत्रतायाश्च पक्षः सर्वदा समर्थितः। अर्थात कि मनुष्यों की समानता और स्वतंत्रता के पक्ष में उसने हमेशा समर्थन दिया है। तो किसके किसके लिए उसने मनुष्याणाम है उसकी जगह क्या आएगा उसका आंसर केशाम, यानी कि किसकी समानता और स्वतंत्रता के पक्ष में हमेशा उसने समर्थन दिया है। इसके बाद साहित्य रचनायाः अपि सावित्री मह्यते, यानी साहित्य रचना में सावित्री बढ़ चढ़कर थी। तो यहाँ पे सावित्री की जगह क्या आएगा? का, यानी कि साहित्य रचना में कौन बढ़ चढ़कर थी। ठीक है, इसके बाद है क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर में है यथा निर्देशन निर्देशनम उत्तरत, यानी कि जिससे निर्देश किया है वैसे उत्तर दो। फर्स्ट है इदम चित्रम पाठशालायाः वर्तते, अत्र वर्तते इति क्रियापदस्य कर्तृपदं किम, यानी इस वाक्य जो है इदम चित्रम पाठशालाया वर्तते, इस चित्र में पाठशाला दिखाई देती है। तो यहाँ पे वर्तते जो है वो क्रियापद है, तो इसका कर्तृपदम यानी कर्ता कौन सा है इस वाक्य में, तो यहाँ पे कर्ता आएगा चित्रम। आप इसका आंसर भी सामने देख सकते हो। सेकंड है तस्याः स्वकीयम अध्ययनमपि सैव प्रचलित, अस्मिन् वाक्ये विशेषण पदम किम, इस वाक्य में से विशेष पद, विशेष, विशेष्य पद आपको ढूंढना है, तो कौन सा होगा? अध्ययनम। ठीक है, फिर थर्ड है अपि यूयमिमां महिलां जानीथ, अस्मिन् वाक्ये यूयम इदम यूयम इति पदम केभ्यः प्रयुक्तम, यानी इस वाक्य में यूयम जो है वो किसके लिए प्रयोजा गया है, प्रयुक्तम यानी प्रयोजा गया है यूयम, तो यूयम किसके लिए प्रयोजा गया है? अपि यूयमिमां महिलां जानीथ, यानी क्या आप लोग इस महिला को जानते हो। इस वाक्य में ये यूयम यूयमिमाम है वो किसके लिए प्रयोजा गया है, तो पाठकेभ्यः, यानी पाठकेभ्यः यानी कि पाठकों के लिए, जो यहाँ पे रीड करने वाले हैं उसके लिए पाठकेभ्यः। इसके बाद है सा ताः स्त्रियः निजगृहं नीतवती। अस्मिन् वाक्ये सा इति सर्वनामपदं कस्मै कस्यैः प्रयुक्तम, यानी कि इस वाक्य में सा है वो सर्वनाम किसके लिए प्रयोजा गया है? तो सा यहाँ यहाँ पे किसके लिए प्रयोजा गया है? सावित्री। ठीक है, इसके बाद है शीर्णवस्त्रावृताः तथा कथिता निम्न जातीयाः काश्चित् नार्यः जलं पातुं याचन्ते स्म। अत्र नार्यः इति पदस्य विशेषणपदानि कति सन्ति, कानि च इति लिखत। यानी कि इस वाक्य में नार्य जो शब्द है उसका विशेषण पद कौन कौन सा है, कितने हैं और कौन कौन से है, वो यहाँ पे लिखना है आपको। तो सबसे आप पहले आप लिखोगे कि इस वाक्य में चत्वारि विशेषण पदानि, यानी कि चार विशेषण पद है। कौन कौन से? तो शीर्णवस्त्रावृताः, तथा कथिता, निम्न जातीयाः और काश्चितः, ये चार विशेषण पद है। ठीक है, इसका आंसर भी आप यहाँ पे नीचे देख सकते हो, यहाँ पे एरो करके यहाँ नीचे दिखाया गया है, क्योंकि इसका आंसर थोड़ा बड़ा है इसीलिए नीचे दिखाया है। ठीक है, अब क्वेश्चन फाइव की बात करें। क्वेश्चन फाइव है अधोलिखितानि पदानि आधृत्य वाक्यानि रचयत। यहाँ पे जो पद दिए गए हैं उसको वाक्य कर वाक्य में रचना करनी है उसकी। फर्स्ट है स्वकीयम, अहम स्वकीयम कार्यं करोमि, मैं अपना कार्य खुद करूँगा। सविनोदनम, बालक सविनोदनम खेलति, बालक विनोद के साथ मजाक के साथ खेल रहा है। सक्रिया, स सामाजिक कार्येषु सक्रियः अस्ति, वो सामाजिक कार्य में सक्रिय है, एक्टिव है। प्रदेशस्य, तो मम प्रदेशस्य नाम राजस्थानम अस्ति, मेरे प्रदेश का, मेरे राज्य का नाम राजस्थान है। मुखरम, सावित्री मुखरम विरोधम अकरोत्, सावित्री बाई ने जोर शोर से विरोध किया। सर्वथा, सा सर्वथा कन्यानां मार्गदर्शनं करोति स्म, यानी कि वो स हमेशा कन्याओं के मार्गदर्शन कर, हमेशा कन्याओं को मार्गदर्शन करती थी। फिर है क्वेश्चन सिक्स, उनमें भी यहाँ पे वाक्य ही बनाने हैं। ऊपरी, तो वृक्षस्य उपरि वानरः अस्ति, वृक्ष के ऊपर वानर है। आदानम, विचाराणाम आदानं प्रदानं कुर्यात्, विचारों का आदान प्रदान करना चाहिए। परक्रियम, कन्याः परक्रियं धनं वर्तते, कन्या है वो दूसरों का धन है। विषमता, भारते जनेषु विषमता नास्ति, भारत के लोगों में विषमता यानी कि भिन्नता नहीं है, भेदभाव नहीं है।
इसके बाद है व्यक्तिगतम। इदं मम व्यक्तिगतं कार्यम् अस्ति, यह मेरा व्यक्तिगत कार्य है, पर्सनल कार्य है, व्यक्तिगत यानी पर्सनल कार्य है। आरोह यानी कि चढ़ाई, जीवने आरोह अवरोह एवमेव प्रचलत, यानी कि जीवन में आरोह अवरोह होता है, चलता रहता है, प्रचलित यानी चलता रहता है। इसके बाद है क्वेश्चन सिक्स का आ। क्वेश्चन सिक्स आ है समानार्थी समार्थक पदानि पाठात चित्वा लिखत। यहाँ पे आप लोग हेल्प बॉक्स देख सकते हो, उनमें से आपको समानार्थी शब्द ढूंढने हैं। शिक्षणे तो क्या होगा? अध्यापने। पथि तो मार्गे, हृदय तो मनसि, इच्छानुसारम तो क्या होगा? यथेष्टम, योगदानम तो अवदानम, निरंतरम तो अविरतम। ठीक है, इसके बाद है क्वेश्चन सेवन। सेवन क्वेश्चन है अधोलिखितानां पदानां लिंग वचन विभक्ति च लिखत, यानी कि यहाँ पे जो पद दिए गए हैं उसका लिंग विभक्ति और वचन लिखना है आपको। फर्स्ट है धूलिम, तो उसका लिंग होगा स्त्रीलिंग, द्वितीया विभक्ति और एक वचन। नामनी नपुंसकलिंग, सप्तमी एक वचन। अपर तो पुल्लिंग, प्रथमा एक वचनम। कन्या नाम तो स्त्रीलिंग, षष्ठी बहुवचन। सहभागिता तो स्त्रीलिंग, प्रथमा एक वचन। नापितेः तो पुल्लिंग, तृतीया बहुवचन। ठीक है, अब इसके बाद है सेवन आ। सेवन आ है उदाहरणानुसृत्य निर्देशानुसारं लकार परिवर्तनं कुरुत, यानी कि उदाहरण के अनुसार यहाँ पे जैसे निर्देश किया है वैसे इसका लकार परिवर्तन यानी काल में परिवर्तन करना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पे उदाहरण दिया गया है सा शिक्षिका आशित अस्ति, तो उसका लट लकार करेंगे तो होगा सा शिक्षिका आशित। आप यहाँ पे उदाहरण के द्वारा देख सकते हो कि यहाँ पे जो क्रियापद है यानी कि लास्ट में क्रियापद दिख रही है उनमें ही आपको चेंज करना होगा। यहाँ पे आप लोग वर्तमान काल अस्ति है उसका हमने भूतकाल आशित किया। वैसे सेकंड है सा अध्यापने संलग्ना भवति, तो उसका लुट लकार बनाना है यानी कि भविष्य काल बनाना है, तो पूरा वाक्य वही रहेगा, सिर्फ क्रियापद में चेंज होगा। सा अध्यापने संलग्ना भविष्यन्ति। सेकंड है सः त्रयोदश वर्षकल्पः अस्ति, तो उसका लट लकार बनाएंगे तो स त्रयोदश वर्षः कल्पः आशित, यानी कि भूतकाल यहाँ पे करना कर देंगे, उसका क्रियापद है वो भूतकाल में कर देंगे। फिर है महिलाः तड़ागात जलम नयन्ति, तो उसका लोट लकार करेंगे यानी आदेश काल करेंगे, तो पूरा वाक्य वही रहेगा महिलाः तड़ागात जलम नयन्तु।
वयं प्रति प्रतिदिनं पाठ पठामः तो विधि लंकः करेंगे तो वयं प्रतिदिनं पाठं पठेम। आप यहाँ पे सब वाक्य में देख सकते हो कि क्रियापद में ही चेंज हुआ है। एक बार ठीक से आप देख लो कि जहाँ पे मैंने चेंज किया है वो ब्रैकेट में जो निर्देश किया है, यानी कि ब्रैकेट में जैसा बोला है उस हिसाब से उसका क्रियापद में उसकी वाक्य रचना कर दी है, उसका क्रियापद है वो चेंज कर दिया है। इसके बाद है यूयं किम विद्यालयं गच्छत, तो यूयं किम विद्यालय गमिष्यथ, ठीक है, भविष्यकाल किया। ते बालिकाः विद्यालयात् गृहं गच्छन्ति, तो इसका लट लकार करना है। ते बालकाः विद्यालयात् गृहम् अगच्छन्, यानी कि हमने यहाँ भूतकाल किया। इस तरह यहाँ पे ये लेसन की एक्सरसाइज पूर्ण होती है। तो आप लोगों को सबको इस पीरियड का होमवर्क नोट कर लीजिए। आज मैंने आप लोगों को ये इलेवन चैप्टर की जो एक्सरसाइज करवाई है वो सारी की सारी एक्सरसाइज आपको संस्कृत की सी डब्ल्यू में करके जल्दी से उसको पूर्ण करके आपको उसकी फ़ोटो मुझे भेज देनी है। आपको संस्कृत की सी डब्ल्यू कंप्लीट कर देनी है जल्दी से। और यहाँ पे मैंने सारे क्वेश्चन के आंसर आपको मीनिंग के साथ समझा दिए हैं, तो आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगा। फिर भी अगर कोई भी प्रश्न हो तो आप मुझे पूछ सकते हो। Thank you.